कि एक बेसिक शिक्षा अधिकारी के स्कूल में गए, उनको बड़ा दम होता था कि मैं जब भी सवाल पूछता हूँ तो मेरे सवाल का कोई जवाब नहीं दे पाता। लेकिन कभी कभी बड़े खतरनाक सवालों का जवाब बड़े साधारण लोगों ने ज़बरदस्त तरीके से दिया। गए एक स्कूल में वो क्लास में एंटर किया उन्होंने, क्लास में एंटर, वो पूरा स्कूल डरा हुआ था कि यार ये जो भी सवाल पूछता है कोई जवाब ही नहीं दे पाता। टीचर डरे हुए थे, प्रिंसिपल डरा हुआ था, बच्चे डरे हुए थे। वो गए क्लास में गए, वो भी क्लास इलेवन में गए और फिर उन्होंने कहा कि दिल्ली से एक जहाज़ उड़ता है दो घंटा हज़ार किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से कलकत्ता की तरफ़, तो बताओ मेरी उम्र कितनी है? बोले दिल्ली से एक जहाज़ उड़ता है कलकत्ता की तरफ़ हज़ार किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, और इस आधार पर बताओ कि मेरी उम्र कितनी है। अब हवाई जहाज़ के गति से, स्पीड से आपकी उम्र का क्या लेना देना है सर? पर लोग सवाल पूछते हैं सर। जैसे पहले मेरी आदत थी लोगों को बता देना कि साहब हम इतिहास पढ़ाते हैं, साहब हम इतिहास के टीचर हम ऐसा वैसा। अब तो खैर ये गलती हम करते ही नहीं। लेकिन पहले शुरुआत में एक बड़ा होता था, अच्छा लगता था कि थोड़ा सम्मान मिलेगा तो बोल देते थे, तो लोग बड़े सवाल कर लेते थे कि भाई साहब वो बाबरबा जब मस्जिद गिराया था तो सही है भाई साहब। अरे भाई साहब वो गांधी जी जो है वो जो लोग बताते हैं कि लड़कियों कंधे पे हाथ रख के चलते थे तो वो कुछ है भाई साहब, मतलब इतने बदतमीज थे। अच्छा भाई साहब वो जो एडविना वाला केस सुनाई पड़ता है, अजीब अजीब से सवाल करते थे लोग, अजीब अजीब से। फिर मुझे कुछ दिन बाद पता चला कि यार अजीब सवाल का अजीब ही जवाब होता है। उन्होंने पूछा कि दिल्ली से हवाई जहाज़ उड़ रहा है हज़ार किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से कलकत्ता की तरफ़, बताओ मेरी उम्र कितनी। वहाँ भी एक लड़का बैठा था, उसने हाथ उठाया। क्लास का टीचर तो डर गया कि ये तो सबसे निकम्मा लड़का है, ये तो आज तक ज़िंदगी में जो है भारत की राजधानी नहीं बता पाया, ये कैसे सवाल का जवाब देगा, और इस सवाल का जवाब हो ही नहीं सकता। उसने कहा मास्टर गुरुजी आपकी उम्र है चौवालीस साल।
बेसिक शिक्षा अधिकारी की उम्र थी चौवालीस साल। <clears throat> वो तो बड़े दंग हो गए कि अरे यार, बोले शाबाश बेटा, मेरे इस सवाल का जवाब आज तक कोई दे ही नहीं पाया था। ये क्या कमाल कर डाला तुमने? ये तुम्हें कैसे पता चला कि मेरी उम्र चौवालीस साल है? अरे बोला, सर, वो बस है मेरा एक तरीका है, सर। नहीं नहीं नहीं, बोले, कैसे निकाला तुमने? ये मुझे बड़ा अचंभित कर रहा है कि ये बात तुमने कैसे निकाली? एग्जैक्टली कि मेरी उम्र चौवालीस साल है। कहा, सर, हमारे भी अपने पैरामीटर हैं, सर। जैसे आपके सवाल पूछने के अपने पैरामीटर हैं, हमारे भी जवाब देने के अपने पैरामीटर हैं, सर। मेरा भाई है बड़ा, बाईस साल का, आधा पागल है, सर। उसने कहा, मेरा एक बड़ा भाई है, बाईस साल का, वो आधा पागल है, सर। और आप तो पूरा है, सर। तो आपकी उम्र चौवालीस होनी चाहिए, सर।